बिग बॉस के घर से आ रही है बड़ी खबर, शॉकिंग एविक्शन। जी हाँ, शॉकिंग मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि किसी ने सोचा भी नहीं होगा वैसा वाला एविक्शन होने की तैयारी चालू है। दरअसल जो मामला कल हुआ था दिग्विजय राठी पे, जिस तरीके से हाथापाई हुई, दिग्विजय राठी भी आ, उसमें आ, कहीं ना कहीं लड़ते भिड़ते नजर आए। Avinash और Rajat ने गला पकड़ा। आ, ये जो पूरा का पूरा मामला है ना, ये ईशा सिंह से शुरू हुआ। ईशा ने एक बिस्किट ली, जहां से ये मामला शुरू हुआ और इस मामले ने तूल पकड़नी शुरू करी, जिसमें Avinash भी इन्वॉल्व हुआ, जिसमें Rajat भी इन्वॉल्व हुआ और बहुत बुरी मैं ये कहूँगी कि कंडीशन में दिग्विजय के साथ हाथापाई हुई। वहाँ पे उसका गला पकड़ा गया, उसकी कॉलर पकड़ी गई, मतलब बिग फाइट जिसको हम कह सकते हैं, वो वाली फाइट बिग बॉस के घर में हुई है। अब ऐसे में क्या बिग बॉस बाहर करेंगे, बाहर का रास्ता दिखाएंगे ये जिन्होंने इनिशिएट किए किया है झगड़े को? खबरें ये आ रही हैं, सोशल मीडिया पे वायरल हो रही है चीज़ें कि Rajat ने इनिशिएट किया है झगड़ा, ऐसा घर वालों का कहना है। Avinash ने इनिशिएट नहीं ली, Rajat ने इनिशिएट ली, वो पहले आगे गया, उसके बाद Avinash पीछे गया और घर वालों से वोटिंग कराई गई है कि आप बताएं कि ज़्यादा कसूरवार कौन है, Rajat दलाल ज़्यादा कसूरवार है इस झगड़े के लिए या फिर Avinash मिश्रा। तो घर वालों का जो रिएक्शन है ना, वो Rajat की तरफ नहीं है। घर वालों ने ज़्यादातर हाथ उठाए हैं कि इस झगड़े की इनिशिएट जो ली थी वो Rajat दलाल ने ली थी और कहीं ऐसा ना हो कि Rajat इन सब चीज़ों में पिस जाए, क्योंकि ये Rajat का मामला भी नहीं था। लेकिन खबरें ऐसी आ रही हैं। वैसे मेकर्स मुझे नहीं लगता है कि किसी को भी अभी निकालना अफोर्ड कर पाएंगे, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है ना, अभी सीज़न मिड वीक पे है, अभी दो महीने पूरे हुए हैं शो को, आपको पता है कि साठ दिन पूरे हुए हैं। ऐसे में मेकर्स अगर अगर Avinash को निकालते हैं तो भी आ, मामला गड़बड़ हो जाएगा, शो में थोड़ी दिक्कत आएगी। अगर Rajat को निकालते हैं तो भी मामला गड़बड़ हो जाएगा। तो मुझे ऐसा नहीं लगता है कि किसी को निकाला जाएगा, लेकिन ऐसे झगड़े नहीं होने चाहिए। इसके लिए कुछ तो दंड दिया जाएगा और वो दंड वो दंड क्या हो सकता है ये बड़ा देखने वाला बात है। मुझे लगता है कि बहुत एक्सट्रीम कोई दंड बिग बॉस दे सकते हैं, तो क्या दे सकते हैं? नॉमिनेट कर सकते हैं पूरे सीज़न के लिए, इससे ज़्यादा तो कुछ नहीं दे सकते। या तो दो चार हफ्तों के लिए नॉमिनेशन या तो पूरे सीज़न के लिए नॉमिनेशन, यही हो सकता है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं हो सकता है। तो ये वाली जो खबर है भाई बहुत शॉकिंग है कि अगर घर से कोई एलिमिनेट होता है तो दिक्कत तो होगी, शो को भी दिक्कत होगी, क्योंकि अभी शो में Rajat, Avinash इन लोगों की वजह से जान है।